हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Parag Milk Foods Ltd की। क्यों बात कर रहे हैं? क्योंकि मेरे पास कमेंट आ रहे हैं, सर एक वीडियो इस पे एटलीस्ट बना दीजिए, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है और शेयर में लगातार आप इसका चार्ट पैटर्न भी देखोगे तो एक गिरावट होती हुई नजर आई है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्या यहाँ पर क्या करना चाहिए, क्या ये बॉटम बन गया है, अच्छी जगह है लेने की या बेचने की जगह है, क्या करना है एग्जैक्टली, तो उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। फंडामेंटल टेक्निकल कंपनी के बारे में सब कुछ जानते हुए नजर आएंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा, I am smallcap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। सीखने के लिए वीडियोस है, जाके यहाँ पर वीडियोस देखिए एक एक करके, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएगी। अगर आप सच में मेहनत करना चाहते हैं तो वीडियोज़ एक तरीका है जो आपको थोड़ी बहुत नॉलेज देती हुई नजर आएगी। आप देखेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आएगी, है ना। और एक आध वीडियो से नहीं, आपको मल्टीपल टाइम्स यहाँ पर वीडियोस देखनी पड़ेगी। मेरी देखिए, किसी और की देखिए, जहाँ पर भी आपको लाभ हो रहा है वो आप कर सकते हैं, बट स्टिल चीज़ों को सीखने की कोशिश कर दीजिए। और चीज़ों को और अच्छे से सीखना है, क्योंकि आठ मिनट के वीडियो में मैं यहाँ पर सब चीज़ नहीं बता सकता, बट हमने यहाँ पर कोर्स लॉन्च कर रखा है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये सब कुछ आपको समझ में आएगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। कोर्स कंप्लीट करने के बाद मेरे हिसाब से आप चल लीजिएगा, जो मैं आपको अपनी क्लास के दौरान बताऊंगा वो करके देख लीजिएगा, है ना। आप अपने आप ही खुद चेंजेस देखेंगे कि क्या हो रहा है। और अगर साथ में काम भी करना चाहते हैं तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम करिए, आपके यहाँ पर पैसे अच्छे खासे बनने की उम्मीद हमेशा जागी रहेगी। अब मैं खुल के नहीं बोल सकता, बट स्टिल बात करिए, कॉल करिए, मैसेज करिए, आपको और चीज़ें समझ में आएगी। बात करते हैं Parag milk, Milk Foods Ltd की, ठीक है। अभी कुछ दिन पहले, लगभग चार पाँच महीने पहले, ठीक है ना, मेरी अपने एक दोस्त कह लीजिए, क्लाइंट कह लीजिए, उनसे बात हो रही थी और वो कह रहे थे पराग, पराग मिल्क लेते हैं। बट आप देखेंगे पराग मिल्क मैंने काफ़ी बार बताया है, ठीक है, बट यहाँ पर आप देखोगे ना तो पराग मिल्क से रिलेटेड काफ़ी वीडियो बनाई है और बहुत नीचे से वीडियो बनाई है, है ना। यहाँ पर ऐसा नहीं कि अभी वीडियो बनाई है, नौ महीने पहले भी वीडियो बनाई थी और नौ महीने पहले जब वीडियो बनाई थी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइव मंथ्स एंड ट्वेंटी डेज में शेयर क्या हुआ, डबल हो गया। तो यहाँ पर क्या है, शेयर क्या डबल हो गया था। हमने जहाँ से वीडियो बनाई थी वहाँ से अच्छे खासे रिटर्न बन चुके थे, तो अभी कोई सेंस यहाँ पर बन नहीं रहा था बनाने का और प्लस में शेयर को दोबारा लेने का, ठीक है ना। और उ, उ, मैंने जब उनसे बात करी, मैंने कि इस पे पैसा नहीं लगाते, हम लगाते हैं किस पे पैसा, हम लगाते हैं हेरिटेज फूड पे पैसा। और हम सबने किस में, हेरिटेज फूड में पैसा लगाया। वो भी मिल्क वाला है, ये भी मिल्क वाला है, तो हमने इसे इग्नोर करके उसमें ही क्यों पैसा लगाया, उसके पीछे की एक स्टडी है और वो हम अपनी यहाँ पर कोर्स में आप जब पढ़ोगे तो आपको यहाँ पर समझ में आती हुई नजर आएगी। तो पराग मिल्क को हमने इग्नोर कर दिया, वो आगे थोड़ा सा और समझ में आएगा क्यों सम-, क्यों कर दिया जब हम यहाँ पर टेक्निकल की बात करेंगे। बट आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पराग मिल्क से रिलेटेड। सबसे पहले पराग मिल्क की बात करूं तो याद रखिए SMALLCAP SHARE है, 2200 करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। जब मैं 2200 करोड़ रुपए की मार्केट कैप की बात करूंगा तो एक दो चीज याद रखिएगा। सबसे पहले SMALLCAP है तो SMALLCAP हमारे चैनल का नाम है, है ना, इसलिए लाइक COMMENT SHARE कर दीजिएगा और SUBSCRIBE करिएगा ताकि आपको SMALLCAP के बारे में समझ में आए और आप ऐरे गहरे भाव पे कभी फंसे मत। दूसरी बात, जब SMALLCAP की बात करूं तो रिस्क को इन्वॉल्व रखिएगा। रिस्क कैसी कि जब शेयर भागेगा तो आपके बेहतरीन रिटर्न देगा कि 70 रुपए वाला स्टॉक्स 250 रुपए तक पहुंच गया, बट जब गिरेगा तो वही 400 रुपए वाला स्टॉक्स कब यहाँ पर 60 रुपए पे आ जाएगा आपको समझ में नहीं आएगी। तो इसलिए सही टाइम पे लेना, सही टाइम पे बेचना बहुत जरूरी है। और मैं अपने इस कोर्स में बार-बार वही चीज बताता हूँ, मैं हर एक वीडियो में वही चीज बताता हूँ कि क्यों और क्या और कैसे। ठीक है, अब कंपनी करती क्या है, पराग मिल्क की बात करें तो मिल्क जहां पर आ गया तो मतलब मिल्क और मिल्क से रिलेटेड यहाँ पर जितने भी प्रोडक्ट है ना, ये कंपनी बनाती है। 1992 में यहाँ पर इनकॉर्पोरेट हुई थी मिस्टर देवेंद्र शाह के द्वारा। और यहाँ पर बात करिए तो यहाँ पर देखिए development promotion of 100% fresh cows milk and milk products under international brand names with a diverse portfolio of 10 products category. तो यहाँ पर 10 प्रोडक्ट्स कैटेगरी इसमें काम करता है। साथ में इन आपने यहाँ पर इनका प्रोडक्ट भी यूज किया होगा GOWARDHAN GHEE, जो 35% मार्केट शेयर लेके बैठा हुआ है, मतलब इंडिया का नंबर 1 यहाँ पर घी के मामले में यहाँ पर नजर आता है। तो मिल्क और मिल्क से रिलेटेड यहाँ पर जो प्रोडक्ट है, चीज हो गया है ना, यहाँ पर, अ, ये, अ, घी हो गया, मक्खन हो गया, ये सारी चीजें यहाँ देखिए अवतार गो, Govardhan, pride of cow, top up है ना, ये सारे के सारे क्या है इनके यहाँ पर प्रोडक्ट्स है, इनके यहाँ पर ब्रांड है, अ, जिनसे ये अलग-अलग तरीके के प्रोडक्ट बनाते हैं। तो जाके एक बार देख लीजिए, आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो समझ में आ गया होगा बिजनेस मॉडल। अब बात करते हैं यहाँ पर आगे मार्केट कैप की बात करें तो 2200 करोड़ का मार्केट कैप है। पी की बात करें 24 का और इंडस्ट्री का पी 34 का है, तो सस्ता नजर आता है। बट हमेशा मैं कहता हूँ पी के बेस पे काम नहीं करना, आपको फंडामेंटल और टेक्निकल के बेस पे काम करना है, है ना। पी क्या है, स्टॉक, अ, शेयर भागने लग जाएगा, ये डबल हो गया, यहाँ पर 24 से ये 48 हो जाएगा, ठीक है। आर ओ सी आर ओ ई भागने लग जाएगा, तो वो सब चीज, अ, आपकी चेंज होती जाएगी। तो R O C R O E P ये जो ये जितने भी लोग बताते हैं ना, अपने आप को ज्ञानी बनते हैं, कहीं ना कहीं ठीक है, बट स्टिल प्राइस ड्रिवन सब चीज़ होती है। इस चीज़ को आपको सोचना पड़ेगा। आप या तो आर ओ सी, आर ओ ई और पी ई सीख लो, है ना। जो ये सीखते हैं ना वो उनके पैसे ज़िंदगी में नहीं बनते, और जो यहाँ पर चीज़ों को सही तरीके से एनालाइज करते हैं ना, कंपनी को एनालाइज करते हैं, चार्ट को एनालाइज करते हैं, उनके पैसे डेफिनेटली बनते हैं, ठीक है ना। मेरा एक्सपीरियंस खुद कहता है, चाहे उन्हें मेरे सामने ला के खड़ा कर दीजिए, फेस टू फेस मेरे से बात करा दीजिए, हम उससे बात कर लेंगे, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। तो पराग मिल्क की हम यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी के पास 71% का डेट है। इसके अलावा फेस वैल्यू की बात करें तो दस परसेंट, दस की फेस वैल्यू है। डिविडेंड कंपनी यहाँ पर देती नहीं है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो SMLLCAP है, तो मैं हमेशा बता चुका हूँ सही टाइम पे लेना और सही टाइम पे बेचना SMLLCAP में ये बहुत जरूरी है। अदरवाइज आप समझोगे कि मैंने 100 का स्टॉक मेरा 500 हो गया और 500 के बाद आपने रखा हुआ है, फिर वही स्टॉक्स आपको 6 महीने बाद मिल रहा है 200 रुपये का, तो वैसा नहीं करना। 100 वाला 500 हो गया तो बेचने की कोशिश करें, निकले और दूसरी जगह शिफ्ट हो, है ना। मल्टी बैगर आपको नहीं पता कौन सा बनेगा, मुझे भी नहीं पता कौन सा बनेगा, बट 100 वाला 500 हो गया तो दूसरा 500 में बेच के वही पैसा दूसरों में लगा दोगे, शायद कोई ऐसा स्टॉक मिल जाएगा कि दोबारा 100 वाला स्टॉक 500 में मिल जाए, ठीक है। तो बात करें क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो यहाँ देखिए कंपनी के रिजल्ट्स, तो कंपनी अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है, है ना। कंपनी की यहाँ पर सेल्स देखेंगे 800 करोड़ के आसपास की सेल्स पिछले चा-, चार पाँच छः क्वार्टर में आती हुई दिखाई दे रही है। कंपनी का प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ देखिए सैंतीस, चालीस, पचपन, बासठ, छत्तीस करोड़ के आसपास का है, जो कि यहाँ पर आप देखेंगे लगातार कम हो रहा है, ठीक है। क्वार्टरली बेस पर यहाँ पर, अ, ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम है, मार्जिन एवरेज मार्जिन आ रहा है, कुछ खास मार्जिन नहीं आ रहा। अ, दूसरी कंपनी हेरिटेज का देखोगे तो मार्जिन का 8-9% के आसपास का है, 10% का है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट 9-9 करोड़ का आ रहा है, तो कहाँ बाईस, पच्चीस, इक्कीस करोड़ का प्रॉफिट था, वहाँ पर 9 करोड़ का प्रॉफिट। तो जब यहाँ पर कंपनी परफॉर्म करके नहीं दिखा रही तो शेयर कहाँ से परफॉर्म करेगा, उस चीज़ को आपको सोचना है। दूसरी बात आगे बढ़ते हैं, ईयरली बात पे है तो ईयरली परफॉर्मेंस देखिए, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे 21 करोड़ से कंपनी 91 करोड़ के प्रॉफिट में ही पहुंची है, बीच में और अच्छा प्रॉफिट था, है ना। यहाँ पर बीच में घाटा भी था कंपनी को, इस चीज को भी यहाँ पर आपको देखना है, घाटे से प्रॉफिट में आई है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स बढ़े हैं, 65 करोड़ से 800 करोड़ के रिजर्व्स हो गए हैं, ठीक है। और बोरोइंग की बात करें, बोरोइंग यहाँ पर लगातार बढ़ रही है, जो कि अच्छी बात नहीं है। जब बोरोइंग बढ़ेगी ऑब्वियस सी बात है कंपनी को इंटरेस्ट ज़्यादा देना पड़ेगा, इंटरेस्ट ज़्यादा देना पड़ेगा तो इनके इफेक्ट कहाँ पर आएगा, सीधे यहाँ पर नेट प्रॉफिट पर ही आना है, ठीक है। थोड़ा आगे और बढ़ते हैं तो आपको समझ में आएगा वर्किंग प्रोग्रेस में 69 करोड़ रुपीस लगा रखे हैं, जो कि पॉजिटिव बात है। आगे का मतलब क्या, आगे का आ, दिखाई देता है कि ये कंपनी आगे और अच्छा परफॉर्म करके आ, मतलब इनकी सेल्स सेल्स में थोड़ी बढ़ोतरी यहाँ पर हो सकती है। इन्वेस्टमेंट 5 करोड़ का, कैश की बात करें तो 28 करोड़ रुपए का कैश भी यहाँ पर कंपनी के पास रखा हुआ है। यहाँ पर आप देखोगे तो डिविडेंड कंपनी ना के बराबर छोटा मोटा डिविडेंड पहले दिया करती थी, अभी 2-3 साल से तो कोई डिविडेंड भी नहीं है।
कैश फ्लोज पॉजिटिव है। थोड़ा और आगे बढ़े तो आपको समझ में आएगा प्रमोटर्स के बाद 40 परसेंट से 42.61 परसेंट की होल्डिंग हो गई है और इस क्वार्टर में भी हिस्सेदारी बढ़ाई है, तो ये पॉजिटिव चीज़ है। इसके अलावा एफ की बात करें तो एफ यहाँ पर आठ नौ परसेंट के आसपास है, ठीक है ना, ठीक ठाक दिखाई देते हैं। डी की बात करें हिस्सेदारी बढ़ रही है, ये अच्छी बात है। पब्लिक से शेयर जा रहे हैं और पब्लिक से शेयर का जाना पॉजिटिव नजर आता है, है ना। उनतालीस परसेंट में आप देखेंगे कुछ शेयर यहाँ पर इनके पास है, बट कुछ लोगों ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो कि गवर्नमेंट का स्टॉक है, है ना, उन्होंने भी यहाँ पर ये शेयर को थोड़ा सा बेचा है, कैश इन किया है, यहाँ पर कुछ लोगों ने और बेचा है। तो जब इतनी सारी यहाँ पर दो तीन चार परसेंट की होल्डिंग बिची है तो कहीं ना कहीं उस पर इफेक्ट आता है। बस प्रमोटर्स ने यहाँ खरीदा भी है, इस चीज़ को भूलना नहीं है। तो देखिए 20 मार्च को इंटरनेशनल फाइनेंस ने यहाँ पर अच्छे खासे शेयर बेचे, बट यहाँ पर आप देखेंगे अक्षाली देवेंद्र शाह ने, है ना, इनके वारंट लगभग यहाँ पर कन्वर्ट हुए। इसके अलावा ये ये तो 2023 की बाई बात हो गई, 2024 में बाइंग सेलिंग ये चल रही है। इंसाइडर की बात करें, सिक्स सेंस इंडियन अपॉर्चुनिटी ने यहाँ देखी अच्छी खासी दो सौ रुपये की एवरेज के भाव पे ना अच्छे खासे शेयर ले रखे हैं। जब इन्होंने लिए तो थोड़ा लंबे टाइम को सोच के लिए, और ये लगातार यहाँ पर बाइंग कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव हो सकता है, बट अभी थोड़ा सा नेगेटिव है, अभी सेंस यहाँ पर बनता नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि चीज़ें ज़्यादा नीचे आ जाए और किसी का लॉन्ग टर्म का विजन हो उस केसेस में ये चीज़ें काम कर सकती है, बट आप सोचोगे अभी लूंगा और लेते साथ ये आ, कल ही भागने लग जाएगा, तो ऐसा नहीं होने वाला, क्योंकि चार्ट भी ऐसा ही कुछ कह रहे हैं, प्लस में फाइनेंशियल्स कुछ ऐसा कह रहे हैं। तो क्या यहाँ पर नजर आता है, ठीक है, चार्ट क्या कह रहे हैं उससे रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am small cap investor channel को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है तो सीखने के लिए कोर्स है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबर को सेव करें, कोर्स करें, और हमारे साथ यहाँ पर आ, काम करना चाहते हैं तो काम भी कर सकते हैं। पराग मिल्क एंड फूड की बात करें तो यहाँ देखिए शेयर अच्छा खासा जब हमने बताया था, हम तो इसे एक सौ बीस एक सौ तीस से बताते आ रहे हैं, वहां से ये शेयर लगभग डबल से ज़्यादा होता हुआ नजर आया। शेयर में गिरावट हुई और एक टेक्निकल पैटर्न होता है गैप अप गैप डाउन, यहाँ देखिए गैप डाउन होता हुआ नजर आया। कोई मेरा स्टूडेंट होगा तो वो शायद COMMENT भी कर देगा कि यहाँ पर जब गैप डाउन होता है तो क्या होता है, गैप अप होता है तो क्या होता है, ठीक है ना, इसकी एक क्लास होती है, वो चीज़ मैं आपको समझाऊंगा। चार्ट पैटर्न की बात करूँ तो अभी तो नहीं, बट हाँ ऐसा कुछ नेगेटिविटी भी चार्ट में यहाँ पर दिखाई नहीं देती है। अगर ये शेयर आपको दोबारा डेढ़ सौ रुपये के आसपास इतना गिरता है और मिलता है ना, तो एक छोटा सा चंक उठा सकते हैं। बट याद रखिए सौ रुपये है तो सौ रुपये में से केवल बीस तीस रुपये चालीस रुपये आप लगा सकते हो। पूरा लगाओगे तो हो सकता है कि डेढ़ सौ वाला स्टॉक और नीचे आ जाए और आपका सौ रुपये पे मिलता हुआ नजर आए, ठीक है ना। तो थोड़ा हर चीज़ को यहाँ पर समझना है, आंख बंद करके यहाँ पर कुछ चीज़ नहीं खरीदनी।
ये शेयर जिस दिन दो सौ एक रुपए से ऊपर निकलेगा, ठीक है, ठहरेगा शांतिपूर्वक, तब यहाँ पर एक तेजी होती हुई नजर आएगी। जब जो इसे दो सौ चौरासी पिचासी जो इसका हाई था वो लगाएगा, और उसके बाद हमारे जो TRAGET थे ना, वो TRAGET थे इसके तीन सौ इकहत्तर रुपए के। जब चीजें भाग जाती है ना सौ डेढ़ सौ, तो वहाँ पर कंसोलिडेशन बहुत होता है। इस चीज को थोड़ा सा समझना होगा आपको। आप सोचोगे कि सौ परसेंट भाग गया, अब दो सौ परसेंट और भागेगा, तो वो नहीं होता। चीजों को थोड़ा प्रैक्टिकल वे में, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि पहले चीजों को सीखो। यहाँ लिख भी रहा है to earn more first learn more, है ना, आपको सीखना पड़ेगा। जब सीख लोगे, समझ लोगे, तब यहाँ पर पैसे आपके बनते हुए नजर आएंगे। अड़तालीस परसेंट की गिरावट थी, ठीक है, जो कि अभी लगभग हम बात करें तो छत्तीस परसेंट के आसपास की गिरावट अभी भी है, बट अभी सेंस यहाँ पर बनता नहीं है, ठीक है। क्या मेरे पास है? बिल्कुल भी नहीं है। हम पहले ही यहाँ पर प्रॉफिट दो तीन बार ट्रेड स्विंग ट्रेड करके निकल गए थे। अब क्या है, जब आएगा, जब दिखाई देगा चार्ट पे कि यहाँ पर अच्छा है तो हम देखेंगे। बट हाँ, यहाँ पर कुछ स्टोरी है जो मैं अभी यहाँ पर बात नहीं कर सकता, अपने कोर्स में यहाँ पर बातें करता हूँ, तो उस केसेस में यहाँ पर मुझे ये चीज़ें अभी अच्छी नज़र आती है, ठीक है। बट अभी जब तक फाइनेंशियल्स ठीक नहीं होंगे, जब तक कंपनी यहाँ पर अपने आप को प्रेजेंट नहीं करेगी, तब तक कूदना मतलब लंका में आग जल रही है और उसमें कूदने के बराबर है, तो वो अटेम्प्ट मैं नहीं करना चाहता। और छोटे पोर्टफोलियो जिनके होते हैं उन्हें करना भी नहीं चाहिए। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, अपने जितना हो सके सीखने की कोशिश करना है। सीखने के लिए नंबर है, कॉल है, लाइक COMMENT SHARE कर सकते हैं। और thank you so much, God bless.